देखिए सवाल नंबर एक, आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन निम्नलिखित में कौन सा होगा। यहाँ पे चार ऑप्शन है जिसमें एक ऑप्शन सही है, ठीक है। तो सवाल क्या कहता है इसे समझिए पहले। सवाल कहता है कि गोले की त्रिज्या आर इकाई है, ठीक है, तो गोले का आयतन क्या होगा। तो देखिए हम आपको कंसेप्ट पढ़ाए थे कि जब गोले की त्रिज्या आर इकाई हो तो गोले का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यू होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर तीन इसमें दिया हुआ है चार बटा तीन पाई आर क्यू, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सवाल नंबर दो, इसमें कहता है कि रिक्त स्थानों को भरे, किसी गोले का आयतन यानी कि भी बराबर कितना होता है जबकि गोले की त्रिज्या आर इकाई हो। यहाँ देखिए यह एक गोला है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या आर इकाई आपको दिया हुआ है, तो इस गोले का आयतन कितना होगा। हम आपको फार्मूला बताए हैं कि गोले का आयतन बराबर चार बटा तीन पाई आर क्यू, ठीक है, घन इकाई, घन इकाई होता है, ये सूत्र होता है गोले का आयतन का। तो यहाँ पे लिख देंगे कि चार बटा तीन पाई आर क्यू घन इकाई, ठीक है, यूनिट इकाई है इसलिए घन इकाई हो गया, तो यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तीन देखिए, कहता है कि रिक्त स्थान को भरे, किसी गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है जबकि गोले की त्रिज्या आर इकाई हो। यहाँ देखिए यह एक गोला है और इस गोले की त्रिज्या आपको दे दिया है आर इकाई, तो कह रहा है कि इसका पृष्ठ का क्षेत्रफल बताइए। देखिए यानी कि ये जो पृष्ठ देख रहे हैं इसका क्षेत्रफल, तो थ्योरी में हम आपको बताए थे कि गोले का जो पृष्ठ होता है उसका क्षेत्रफल होता है four pi R square, unit इकाई में है तो यहाँ पे वर्ग इकाई हो जाएगा, वर्ग इकाई, तो यहाँ पे लिखेगा कि फोर पाई आर स्क्वायर वर्ग इकाई, ठीक है। देखिए सवाल नंबर चार, किसी टंकी के गोलीय वाल्व का व्यास इक्कीस सेंटीमीटर है तो उसका ए में कहता है कि पृष्ठ का क्षेत्रफल तथा बी आयतन ज्ञात कीजिए। यहाँ देखिए एक टंकी का गोलीय वाल्व है, ठीक है, और इसका व्यास दिया हुआ है इक्कीस सेंटीमीटर। यहाँ देखिए ये आपका यानी कि ए बी और इसका सेंटर ओ है, तो ए बी बराबर दिया हुआ है इक्कीस सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो गोला है इस गोले की त्रिज्या कितनी होगी इसे निकाल लेंगे। हम जानते हैं कि व्यास की आधी होती है यानी कि इक्कीस बटा दो सेंटीमीटर इस गोले की त्रिज्या है। तो देखिए पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन आपको निकालना है, तो देखिए कैसे सवाल बनेगा। सवाल नंबर चार, यहाँ लिखेगा कि गोलीय वॉल्व का व्यास दिया हुआ है 21 सेंटीमीटर, तो गोलीय बॉल्ब की त्रिज्या क्या होगी? तो हम जानते हैं कि व्यास की आधी होती है, यानी कि इक्कीस बटा दो सेंटीमीटर। अब सवाल कहता है कि पृष्ठ का क्षेत्रफल बताइए, तो ए में हम क्या निकालेंगे? पृष्ठ क्षेत्रफल निकालेंगे। पृष्ठ क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो फोर पाई का मान बाईस बटा सात और त्रिज्या इक्कीस बटा दो है और उसका स्क्वायर है, यानी कि इक्कीस बटा दो गुना इक्कीस बटा दो। यहाँ देखिए दो दूनी का चार और ये दो से दो कट जाएगा और सत्तिया इक्कीस होता है। बाईस को तीन से गुना करेंगे छियासठ गुना इक्कीस। अब छियासठ को इक्कीस से जब गुना करेंगे तो तेरह सौ छियासी आएगा, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो गोलीय बॉल्ब का पृष्ठ जो क्षेत्रफल होगा वो तेरह सौ छियासी वर्ग सेंटीमीटर होगा। अब सवाल नंबर बी, इसमें क्या कहता है? तो कहता है कि आयतन ज्ञात कीजिए। तो हम जब पता है मुझे कि त्रिज्या है इक्कीस बटा दो सेंटीमीटर और कहता है कि आयतन निकालिए, तो आयतन बराबर हम जानते हैं कि चार बटा तीन पाई आर क्यू होता है। तो यहाँ पे देखिए चार बटा तीन पाई का मान होता है बाईस बटा सात और त्रिज्या है इक्कीस बटा दो गुना इक्कीस बटा दो गुना इक्कीस बटा दो। ऐसा क्यों हमने किया? क्योंकि यहाँ पे त्रिज्या का मान दिया हुआ है इक्कीस बटा दो और पावर तीन है, यानी कि इसको तीन बार गुना करना होगा। अब देखिए जो करता है उसको काटिए, यहाँ पे चार है तो देखिए दो दूनी का चार होता है, देखिए तीन सत्ते इक्कीस होता है, ठीक है। और दो से इसको काटेंगे तो ये ग्यारह बार में कट जाएगा, यानी कि ग्यारह गुना इक्कीस में इक्कीस से जब गुना करते हैं तो चार सौ इकतालीस होता है, ठीक है। अब चार सौ इकतालीस को ग्यारह से आप गुना करेंगे तो आंसर आएगा अड़तालीस सौ इक्यावन। आयतन हम निकाल रहे हैं इसलिए यहाँ पे होगा घन सेंटीमीटर। तो बी का आंसर ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए सवाल नंबर पाँच, एक गोले की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। यहाँ देखिए यह एक गोला है और गोले की त्रिज्या ये आपको दिया हुआ है सात सेंटीमीटर, ठीक है, यानी कि आर का मान दिया हुआ है। तो इसका आयतन और बी में पृष्ठ क्षेत्रफल निकालिए। यहाँ देखिए सवाल नंबर पाँच, लिखेंगे कि गोले की त्रिज्या बराबर सात सेंटीमीटर ये दिया हुआ है, यानी कि आर का मान आपको दिया हुआ है। ए इसमें कहता है कि आयतन निकालिए, तो गोले का आयतन क्या होता है सूत्र चार बटा तीन पाई आर क्यू. तो चार बटा तीन पाई का मान होता है बाईस बटा सात और त्रिज्या कितनी है सात है, तो सात का पावर तीन। यहाँ देखिए चार बटा तीन गुना, देखिए बाईस बटा सात है तो यहाँ लिखेंगे बाईस बटा सात और सात का पावर तीन है, यानी कि सात गुना सात गुना सात। देखिए एक सात से एक सात कट गया, चार को बाईस से गुना करेंगे तो अट्ठासी होगा, सात को सात से गुना करेंगे तो उनचास होगा, बटा में कितना तीन। अब अट्ठासी को उनचास से जब गुना करेंगे तो गुणनफल आएगा चार हज़ार तीन सौ बारह और बटा में कितना है तीन है। अब इसको तीन से भागा दीजिए तो ये कट जाएगा चौदह सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन, ठीक है, यानी कि आयतन आ गया। तो यहाँ पे लिखेंगे कि आयतन बराबर चौदह सौ सैंतीस दशमलव तीन, ठीक है, घन सेंटीमीटर। तो पाँच का ए आयतन निकाल दिए। बी में कहता है कि पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालिए, यानी कि गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल, तो इसका फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो आइए इसको भी हम सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए पाँच का बी, गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। फोर पाई का मान बाईस बटा सात लिखेंगे और त्रिज्या, त्रिज्या देखिए सात दिया हुआ है, ठीक है, तो सात गुना सात, एक सात से एक सात कट गया, बाईस चौके अट्ठासी गुना सात। देखिए सात अठी छप्पन, हाथ में रहा पाँच, और सात अठी छप्पन और पाँच इकसठ, यानी कि छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर। क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो इसलिए वर्ग सेंटीमीटर होगा, तो पाँच का बी ये आंसर हो जाएगा।